एक साथ पचपन बाल विकास परियोजना पदाधिकारियों का ट्रांसफर।
दोस्तों, आज की हम लोग लेटेस्ट न्यूज़ देख लेते हैं। सबसे पहले आप लोग तारीख चेक करिए, ये जो तारीख है बारह बारह दो हज़ार तेईस की है, ठीक है। यानी कि यह एकदम लेटेस्ट न्यूज़ है। और मैंने आप लोगों से कहा भी है कि मेरे चैनल के माध्यम से जो भी आंगनबाड़ी से जुड़ी लेटेस्ट जानकारी होगी सबसे पहले आपको मिलेगी। देखिए आप लोग, जो यह लेटर है यह बाल विकास परियोजना पदाधिकारी से संबंधित है, यानी कि बिहार सरकार के अंतर्गत समाज कल्याण विभाग, जो कि एक सेविका के ऊपर सीडीपीओ होती हैं, वह सीडीपीओ से संबंधित है, ठीक है, जिसे कि बाल विकास परियोजना पदाधिकारी कहा जाता है। आइए हम लोग देखते हैं कि यह किस प्रकार से बाल विकास परियोजना पदाधिकारी की नियुक्ति हुई है या नियुक्ति हो गई है, या जो है कि उनको नौ पदस्थापित परियोजना दिया गया है, या फिर जो है कि उनकी अदला बदली हुई है, या किस प्रकार का न्यूज है। यह तो जब मैं आप लोगों को समझाऊंगी तभी समझ में आएगा। तो चलिए मैं आप लोगों को समझाना शुरू करती हूँ। इसके पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और पूरा वीडियो खुद देखने के बाद आप जिसे अपना दोस्त मानते हैं उसको यह वीडियो ज़रूर शेयर करिएगा। आइए हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहले बिहार लोक सेवा आयोग बिहार पटना के पत्रांक, आप लोग यहाँ पे पत्रांक भी देख लीजिए कि पत्रांक में क्या कहा जा रहा है। पत्रांक है आठ वी प्र जीरो दो जीरो सात और दो हज़ार बीस बाईस लोक सेवा आयोग। फिर दिनांक इसमें आठ आठ दो हज़ार तेईस द्वारा विज्ञापन संख्या तीन दो हज़ार इक्कीस के आधार पर बाल विकास परियोजना पदाधिकारी के पद पर अनुशंसित अभ्यर्थियों को अधोलिखित शर्तों के अधीन वित्त विभागीय संकल्प संख्या जो है कि पैंतीस नब्बे दिनांक चौबीस सात दो हज़ार सत्रह के आलोक में वेतनमान तिरपन हज़ार एक सौ से लेकर के जो है कि देखिए ये जो है कि मैं आप लोगों को ये पत्रांक दिनांक ये सब छोड़ करके नॉर्मली ऐसे भाषा में समझाऊंगी जो कि आप लोगों को समझ में आ जाए, ठीक है। यह जो वीडियो है वीडियो है कि जो हमारे बिहार में अभी बहुत सारे परियोजनाओं में पद रिक्त हैं। रिक्त है का मतलब कि एक सीडीपीओ के द्वारा चार चार पाँच पाँच परियोजनाओं को जो है कि कनेक्ट करके टैग करके चलवाया जा रहा है। यानी कि एक बाल विकास परियोजना पदाधिकारी को कभी तीन प्रोजेक्ट, कभी चार प्रोजेक्ट, कभी पांच प्रोजेक्ट दे दिया जाता है। मैं अपने परियोजना की बात बताऊं तो मेरी जो सीडीपीओ है, मेरी सीडीपीओ के पास पांच ब्लॉक्स हैं, ठीक है। तो ये एक सीडीपीओ और पांच ब्लॉक का कार्यभार संभालती हैं और देखती हैं। तो इसी में जो है कि जब नए बाल विकास परियोजना पदाधिकारियों की नियुक्ति हुई है तो जो जो ब्लॉक्स खाली हैं यानी कि टैग करके चलवाया जा रहा है, उनमें से जो है कि कुछ परियोजनाओं में इन नए कर्मियों को पदस्थापित किया गया है। तो चलिए मैं सबसे पहले आप लोगों को बता दूं कि यह कौन से पदाधिकारी हैं और किस परियोजना, होम जिला क्या है और कहाँ पदस्थापित हुए हैं वह भी बताऊंगी, ठीक है। देखिए, राजा प्रताप कुमार, गृह जिला इनका सहरसा है और ये कहाँ पर अभी जो है कि पदस्थापित हुए हैं, पुरैनी मधेपुरा। आप सुनते रहिएगा और आप जिस जिला से हैं, जिस ब्लॉक से हैं, मुझे कमेंट करके बताइएगा ताकि मैं जान सकूं कि हाँ मेरी बहनें जो मुझसे जुड़ी हैं वो बिहार के किस किस कोने से हैं। दूसरा है, देखिए कि गृह जिला पटना मोना, और ये जो इनको मिला हुआ है पिपरहिया लखीसराय। अब शिवम कुमार राय, गृह जिला इनका रोहतास है, इनको मिला हुआ है चक्की बक्सर जिला। आशीष कुमार, गृह जिला इनका रोहतास है, इनको मिला हुआ है चौगाई केसठ बक्सर। और देखिए मोहम्मद फैज़ल, इनका गृह जिला है पश्चिम चंपारण, इनको मिला है रक्सौल पूर्वी चंपारण। अब देखिए अनूप कुमार जायसवाल गोपालगंज के ये हैं, इनको मिला हुआ है गढ़पुरा बेगूसराय। राकेश कुमार, इनका गृह जिला अररिया है, इनको मिला हुआ है जलालगढ़ पूर्णिया। गौतम कुमार, गृह जिला है सीतामढ़ी, इनको मिला हुआ है बैरिया। रोहित कुमार, गृह जिला किशनगंज, मिला है गमहरिया। उदय शंकर, गृह जिला पटना, मिला है अतरी गया। मोहम्मद अजहर इमाम, इनका गृह जिला है बांका और इनको मिला है बिहारीगंज मधेपुरा। शिवम सिंह, गृह जिला छपरा और इनको मिला है उच्च गांव गोपालगंज। आनंद गौरव, गृह जिला वैशाली, मेरगंज सीतामढ़ी मिला है। और जो है कि रजनीश कुमार, पश्चिम चंपारण के ये हैं, इनको मिला है लहदादपुर सारण। आकाश रंजन, गृह जिला औरंगाबाद मिला हुआ है इनको इस्माइलपुर भागलपुर, ठीक है। अभी तक जो है मैंने आप लोगों को पंद्रह जिलों का नाम और पंद्रह जो है कि नौ पदस्थापित पदाधिकारियों का भी नाम बता दिया। इसी तरह से अगर आप लोग परेशान ना हो रहे होंगे तो मैं सभी का नाम पढ़ के सुना देती हूँ ताकि आप लोगों को हो सके कि ये मोबाइल स्क्रीन पर अच्छे से नहीं दिखे, लेकिन आप लोग सुन के समझ सकते हैं। देखिए नाम है इनका ब्रजेश कुमार और लौरिया पश्चिम चंपारण। मैं आप लोगों को यह बता रही हूँ कि इनका नाम क्या है और किस ज़िले में है, अभी पदस्थापना हुआ है। उनका गृह जिला छोड़ दे रही हूँ, वो हम लोग के लिए जानना उतना ज़रूरी नहीं है, लेकिन किस ज़िले में कौन से कर्मी का नवनियुक्ति हुआ है यह जानना हम लोग के लिए बेहद ज़रूरी है, ठीक है, नहीं तो वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा। भावना सिंह डोभी गया, नितेश कुमार वीरपुर बेगूसराय, प्रतीक्षा दुबे सूर्यपुरा रोहतास, रोहित कुमार राजगीर नालंदा, नीरज कुमार तारापुर मुंगेर, हेम शंकर राही बसंतपुर सुपौल, सुशील कुमार शाह गौराम बोर दरभंगा, प्रशांत कुमार झा रामनगर पश्चिम चंपारण, राजेश कुमार सिंह रामगढ़ चौक लखीसराय, सदरुल हसन भावनीपुर पूर्णिया, किरण कुमारी तनकुप्पा गया, अभिषेक कुमार मीसू बाराचट्टी गया, आकृति चंद्रा मोहरा गया, मनीष विश्वबंधु बेतिया पश्चिम चंपारण, रंजना कुमारी किशनपुर सुपौल, महताब ग्यास मसूरचंद बेगूसराय, हर्ष हिमांशु किशनगंज सदर किशनगंज, चंदन कुमार मुस्लिम डूमर बांका, उजाली राज नीम चकनीबाद गया, प्रिया कुमारी कैमूर, नागेंद्र कुमार शेखपुरा, पवन कुमार अरवल, नेहा कुमारी नवादा, आरती कुमारी मरौना सुपौल, साख फुता परवीन छौराही बेगूसराय, अवंतिका कुमारी जो है कि बनमाइट गाड़ी सहरसा और अमन कुमार मुंगेर, डोली कुमारी शिवहर, स्मृति कुमारी गया, मनीषा कुमारी शिवहर, अंजलि कुमारी कौवाकोल नवादा, गोविंद कुमार गायघाट मुजफ्फरपुर, दुर्गेश कुमार चौसा मधेपुरा, अमृता रंजन धरहरा मुंगेर, असरद इमाम शंखपुर मधेपुरा, कुमारी वंदना सिन्हा गुरारू गया, गुंजा कुमारी नगरा सारण, दिलीप कुमार मधुबन पिपरासी चंपारण। यानी कि इनको देखिए कि कुछ आदेश भी दिए गए हैं कि उपयुक्त नियुक्ति के आलोक में उक्त सभी संबंधित को निर्देश दिया जाता है कि अपना योगदान स्तंभ छः में अंकित परियोजना जिला पत्र निर्गत के तिथि के पंद्रह दिन के अंदर समर्पित करते हुए विभाग को सूचित करेंगे। साथ ही प्रभार प्रतिवेदन उचित माध्यम से विभाग को उपलब्ध कराएंगे। यानी कि ये जितने भी कुल मिला के 55 बाल विकास परियोजना पदाधिकारियों की नियुक्ति हुई है और इनको स्पष्ट आदेश दिया जाता है कि 15 दिन के अंदर यह जो है कि 15 दिन के अंदर योगदान समर्पित कर लेंगे, यानी कि जिन परियोजनाओं और जिन जिलों में इनका योगदान हुआ है वहाँ योगदान जा कर के दे देना है। फिर हाजिर होती हूँ आप लोगों के लिए नेक्स्ट वीडियो में आंगनबाड़ी से जुड़ी कुछ और महत्वपूर्ण खबरें लेकर के। तब तक के लिए सभी दोस्तों को नमस्कार।